सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसके अंडर में इंस्टीट्यूट होते हैं, वो ये banking के कोर्स कराते हैं। इन्हें करने के बाद आप किसी भी बैंक में डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो जॉब के लिए और स्टार्टिंग में आपको 15, 20, 25, 30 हजार की जॉब इमीडिएट मिल जाएगी। Diploma करके आप रिस्क मैनेजर की जॉब ले सकते हो, आप लोन काउंसलर की जॉब ले सकते हो, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की जॉब ले सकते हो, फाइनेंशियल कंसल्टेंट की जॉब ले सकते हो। हाय स्टूडेंट्स, हेलो, कैसे हो आप लोग? अच्छे सभी? चलिए तो आज की अपनी इस वीडियो में बात करने वाले हैं बैंक में जॉब पाने के फॉर्मूले को लेकर। जी हाँ, मैंने एक वीडियो बनाई थी प्राइवेट बैंक में जॉब कैसे पाएं, इसमें मैंने चार पांच तरीके बताए थे आप अगर जॉब पाना चाहते हो। उसके ऊपर काफी सारे कमेंट आए, अभी वन लाख प्लस वो वीडियो चल रही है, तो काफी सारे कमेंट आए कि सर मुझे प्राइवेट बैंक में जॉब चाहिए, क्या तरीका है, एकदम से मुझे चाहिए, मैंने अभी ट्वेल्थ किया है तो मुझे जॉब चाहिए, ग्रेजुएशन की है तो मुझे जॉब चाहिए, लिटरली एक जेन्युइन तरीका बता दो। जी हाँ, वो तरीका आज आपको बताने वाला हूं जो जल्दी से जल्दी आपकी जॉब ले, क्योंकि आज के टाइम पे मुझे जो लग रहा है कि पेशेंस स्टूडेंट्स में बहुत कम होता है कि आप डिग्री करो, डिग्री के बाद फिर एक्सपीरियंस लो, देन आप अप्लाई करो, ठीक है ना। और जहां तक बात है प्राइवेट सेक्टर में भी अच्छी खासी सैलरी मिलती है, गवर्नमेंट के एवज में अगर देखा जाए, गवर्नमेंट में पेंशन भी खत्म हो चुकी है, तो आपको अगर अच्छी सैलरी मिले, अच्छी जगह पर जॉब मिले तो सभी करना चाहेंगे। तो आइए बात करते हैं बैंक में जॉब लेने के लिए जो Diploma करना होता है उसके बारे में। जी हाँ, बैंक में जॉब पाने के काफी सारे तरीके, अगर आपको वीडियो देखनी है तो उस वीडियो का लिंक मैं आई बटन पे दे दूंगा, या आप सर्च करेंगे प्राइवेट बैंक में जॉब कैसे पाएं तो मेरी वीडियोज आ जाएंगी, ठीक है। पूरे यूट्यूब पर मेरी वीडियो आएंगी सबसे ऊपर, ये बात आप चेक करके देखना। लेकिन आज वो Diploma जिसे कहते हैं, दो नाम है Diploma के, दो Diploma होते हैं। अगर आप बैंक में जॉब पाना चाहते हो इमीडिएट तरीके से, क्या उनकी प्राइसिंग रहेगी, कहां पर करें Diploma, कैसे करें, क्या सैलरी मिलेगी, सब कुछ बताने वाला हूं अपनी इस वीडियो में, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। आज मैं कोई डिटेल वीडियो नहीं बता रहा, आज मैं एक ट्रिक वीडियो बना रहा हूं जिसमें आपको सीधा जॉब मिल जाए, पूरा स्टेप बाय स्टेप वो अपना तरीका बताऊंगा। डिटेल वीडियो में तो क्या है भाई, एक एक चीज आप जाके खुद भी चेक कर सकते हो, गूगल पे banking diploma के ऊपर मिल जाएगी। तो चलिए पहले थोड़ा सा बाइफर्केट कर लेते हैं, ब्रीफ में आपको बता देता हूं। देखो, अगर banking diploma की बात करें तो दो नाम से आता है, एक नाम होता है banking एंड फाइनेंस, एक होता है banking एंड इंश्योरेंस। बेसिकली आप इसे banking diploma कह सकते हो। banking diploma में मेन बात यह रहती है दोस्तों कि यहाँ पर आपको बैंक के प्रोफेशनलिज्म और फाइनेंस के जो प्रोफेशनलिज्म होते हैं वो पढ़ाया जाता है, ठीक है। ये कोई यूनिवर्सिटी नहीं कराती, ऑटोनॉमस कॉलेज कराते हैं, ऑल इंडिया। जी हाँ, जो आई ए आई सी टी ई जो टेक्निकल सेंटर है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसके अंडर में इंस्टीट्यूट होते हैं, वो ये banking के कोर्स कराते हैं। इन्हें करने के बाद आप किसी भी बैंक में डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो जॉब के लिए, और स्टार्टिंग में आपको 15, 20, 25, 30 हजार की जॉब इमीडिएट मिल जाएगी। मेरे खुद के जो रिलेटिव हैं, मेरा भतीजा, वो ऑलरेडी बैंक में है, जी हाँ, एक्सिस बैंक में जॉब कर रहा है, और उसने यही Diploma किया था जो मैं आपको बता रहा हूँ। काफी सारे स्टूडेंट हैं जिनको मैंने गाइड किया एंड they are They are very happy now. तो चलिए, मैंने बताया कि आप banking का Diploma करें, चाहे तो रिलेट कर लें फिनेंस के साथ, चाहे इंश्योरेंस के साथ। अगर आप banking एंड फाइनेंस का करते हैं तो आपको banking और फाइनेंशियल सेक्टर में जॉब मिलेगी। अगर आप banking एंड इंश्योरेंस का करते हैं तो आप बैंक के साथ साथ किसी इंश्योरेंस कंपनी में भी जॉब कर सकते हो। लेकिन याद रहे, इंश्योरेंस कंपनी में मार्केटिंग की जॉब मिलती है, जो कि आज के टाइम पे बहुत ईजी हो जा रही है। तो बेस्ट क्या है? Banking and finance. तो इसकी अगर मैं एलिजिबिलिटी की बात करूं तो आप ट्वेल्थ पास आउट हैं, ठीक है, और कुछ Diploma ऐसा होता है जिसमें आपको ग्रेजुएशन चाहिए, मिनिमम आपको चाहिए। तो अब बेस्ट क्या रहेगा? क्या ट्वेल्थ के बाद मुझे Diploma करना चाहिए? मैं नहीं कहूंगा आपको करने के लिए, क्योंकि लालच बहुत बुरी बला है। ट्वेल्थ के बाद अगर कोई इंस्टीट्यूट Diploma करा भी रहा है बैंक का, आपको जॉब मिल जाएगी तो आपका करियर वहीं रुक जाएगा। मैं कहूंगा कम से कम ग्रेजुएशन करो, बीकॉम करो, बीए करो, बीएससी करो, कोई भी कर सकता है Diploma. ग्रेजुएशन कंप्लीट होते ही आप Diploma कर लीजिए, एक साल का Diploma होगा, यानी कि अगर मैं इसकी ड्यूरेशन की बात करूं तो उसकी वन ईयर होगी। अब बात करते हैं फीस की, तो भाई देखो एग्जैक्ट फीस तो मुझे भी नहीं पता है, क्योंकि हर इंस्टीट्यूट की अलग अलग फीस होती है। तो मैं आपको एक अंदाजा बता देता हूं। अंदाजा मान के चलिए पंद्रह हजार से पचास हजार, इससे ऊपर भी जा सकती है फीस इसकी, एक एवरेज इंस्टीट्यूट की, जहां पे आपको फैसिलिटीज एवरेज मिलेंगी। अगर हाई फैसिलिटी वाला चाहिए तो भाई लाख रुपए भी कम है फिर तो। आज के टाइम पे जो कोर्स है, जो Diploma है, ये इंस्टीट्यूट भी कराते हैं और यूनिवर्सिटीज के जो कॉलेज हैं वो भी कराते हैं, ठीक है ना। जी हाँ, बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जो ए आई सी टी से भी रजिस्टर्ड हैं, एफिलेटेड है और यूजीसी से भी एफिलेटेड है। तो वो आपको समझ में नहीं आएगा, वो मैं बाद में बताऊंगा। बात करते हैं अगर आप ये कोर्स कर लेते हो तो सैलरी की, तो ये देखिए फोर पॉइंट से लेकर सिक्स पॉइंट फाइव लाख पर एनम, यानी कि सालाना आपको यहाँ पर मिल सकते हैं। अब प्लेसमेंट कैसे मिलेगा, तो प्लेसमेंट के दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप ये समझ के चलिए कि आप जिस इंस्टीट्यूट से करते हो, अगर वो एक अच्छा इंस्टीट्यूट है तो वो आपको कैंपस प्लेसमेंट दिला देगा, ठीक है, यानी कि बैंक में खुद जॉब लगवा देंगे आपकी। लेकिन ऐसा उसमें होगा जहां पे आप पचास हजार एक लाख देकर Diploma कर रहे हो, कोई अच्छा कॉलेज आपको मिल जाए, अच्छा इंस्टीट्यूट मिल जाए। अदरवाइज आपको जो सिंपल तरीका है वो है डायरेक्ट अप्लाई। अब ये डायरेक्ट अप्लाई कैसे होता है तो वो मैं video के आखिर में बताऊंगा, ठीक है, उसके लिए video को आखिर तक देखते रहें। अब बात करते हैं दोस्तों कि सिंपली अगर आपको Diploma करना है तो बेस्ट कॉलेज क्या रहेगा, मैं आपको सिंपली बता देता हूं। पहले तो बात कर लेते हैं इसमें क्या-क्या पढ़ाया जाता है। ड्यूरेशन मैंने आपको बता दी, सेमेस्टर सिस्टम होता है, दो बार एग्जाम होंगे साल में, ठीक है, छह महीने छह महीने में, बस ये मेन चीज आप समझिए। देखो अगर पोस्ट की बात करूं, पोजीशन की, तो बैंक में आपको एक तो सेल्स की जॉब मिलेगी, लेकिन कुछ लोग ये सोच रहे हैं कि Diploma करके बस सेल्स की जॉब मिलती है तो हम करें क्यों, नहीं, ऐसा नहीं है। Diploma करके आप रिस्क मैनेजर की जॉब ले सकते हो, आप लोन काउंसलर की जॉब ले सकते हो, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की जॉब ले सकते हो, फिनेंशियल कंसल्टेंट की जॉब ले सकते हो, फिनेंशियल एनालिटिक्स की जॉब ले सकते हो। ये वो पोस्ट हैं जो सिटिंग जॉब है, आपको कहीं जाना नहीं है, बैंक में आप चेयर पर बैठ के काम करोगे, ये चीज आती है, ठीक है। अब पढ़ाने की बात करें क्या क्या आपको पढ़ाया जाता है, तो देखो सिंपल सी बात है, आपको यहाँ पर principles of banking, finance, accounting, कैसे रिटेल banking क्या काम करती है, कस्टमर बिहेवियरल कैसे काम करता है, ये बेसिक चीजें आपको पढ़ाई जाएंगी। अब देखो इंस्टीट्यूट की मैं बात करूँ तो ऑल इंडिया में भर भर के इंस्टीट्यूट पड़े हैं। मैं आपको ये सलाह दूंगा कि किसी के कहने से भी कहीं पर एडमिशन मत लेना, चार काम कर लीजिए। एक वीडियो मैंने बनाई थी अभी कुछ दिन पहले, देख लेना, Diploma या कहाँ से करें उसके लिए पूरा तरीका बताया था, वो वाली वीडियो देख लो या फिर मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। आपको गूगल पे जाना है और सर्च करना है banking diploma near me. Near me करेंगे तो आपके आसपास के 50, 100, 200 किलोमीटर में जितने इंस्टीट्यूट आते हैं सब आ जाएंगे। फिर आप थोड़ा टाइम दीजिए, कुछ इंस्टीट्यूट की रैंकिंग वगैरह के हिसाब से उन पर विजिट करो, उनकी वेबसाइट पे स्टूडेंट्स के रिव्यू चेक करो, प्लेसमेंट चेक करो, फीस कंपैरिजन करो, इजीली कर सकते हो, ठीक है। और एक वेबसाइट भी मैंने आपको बताई थी कुछ दिन पहले, कॉलेज विद्या करके वेबसाइट है, उस वेबसाइट पे आप ना दो इंस्टीट्यूट को कंपैरिजन भी कर सकते हो, तो वो सेलेक्ट करके कंपैरिजन कर लेना, आपको हेल्प मिल जाएगी। वहाँ पे 50 से भी ज़्यादा इंस्टीट्यूट की डिटेल इजीली मिल जाती है, ठीक है। तो ये देखिए, तो भाई कुल मिला के बात यह है, फीस आपकी 15-20 हज़ार की एक्सपेक्टेड ही होती है, एवरेज प्लेसमेंट्स अच्छा मिलता है। और जितने भी प्राइवेट बैंक्स हैं इंडिया में, वहाँ पर डायरेक्ट अब वैकेंसी कैसे लगती है, तो चलिए अगर आपने इंस्टीट्यूट में कोर्स कर लिया, एक चीज़ याद रखना, जहाँ से भी कोर्स करो वहाँ पे सीखने को मिलना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप गए भी नहीं और आपको डिग्री मिल गई, सर्टिफिकेट मिल गया और आपको जॉब मिल जाए, क्योंकि जब आप Diploma करोगे उसके बाद किसी बैंक में जाओगे तो वहाँ पे आपका इंटरव्यू होगा, रिटर्न नहीं होगा, इंटरव्यू होगा। उस इंटरव्यू को आपको क्रैक करना पड़ेगा, उसके बाद ही काम चलेगा। समझ में आ गई बात? तो मेन थिंग is about कि आपको क्या करना है, Diploma करने के बाद अप्लाई का तरीका बता देता हूँ। अप्लाई के लिए आप डायरेक्ट बैंक में जाओ। जैसे मैं यहाँ पर गया और मैंने यहाँ पे जाके सर्च किया HDFC jobs, ठीक है, बस मैंने इतना सर्च किया तो HDFC की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। ये देखो आ गई। अब इसमें आप जाके चेक कर लो वैकेंसी है क्या, अप्लाई कर दो। इस तरह के सभी बैंकों की अपनी वेबसाइट्स बनी होती हैं करियर के नाम से, जैसे ICICI bank career, HDFC bank career, Axis bank career, इस तरह से। दूसरा तरीका, लिंक्डइन और नौकरी डॉट कॉम पे अपना अकाउंट बना लो। लिंक्डइन और नौकरी डॉट कॉम पे अकाउंट बनाने के बाद वहाँ पे जो इन बैंकों के एच आर्स होते हैं, जी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट के लोग, एच आर एम, वो वहाँ पे अकाउंट होता है उनका, तो वहाँ पे आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी, उसके थ्रू भी आपकी जॉब मिल सकती है। देखो बच्चों, आ-, आसानी से जॉब मिल जाएगी। The main thing is about कि आपके पास स्किल होगा जब आप Diploma करेंगे। लेकिन याद रहे, ये सोच के Diploma बिल्कुल मत करना कि Diploma करते ही अपने आप जॉब आपके घर आ जाएगी चल के।
बात वही रहेगी, Diploma करने के बाद आपको अप्लाई तो करना पड़ेगा, इंटरव्यू तो देना पड़ेगा, वेट तो करनी पड़ेगी। लेकिन हाँ, एक अच्छी बात होगी कि आपकी जॉब जब स्टेबल हो जाएगी, ठीक है ना, क्योंकि आपके पास स्किल है। तो अगर जल्दी जॉब पाना है, ट्राई करो, अप्लाई करो और ऐसी मोर वीडियोस के लिए मैं फॉलो करो। Thank you.